Hello tool room family, कैसे हो आप लोग? I hope सब लोग बिल्कुल मस्त हो गए। सो गाइस, एक बहुत ही छोटा सा question, P C D pitch circle diameter, इसमें पूछने वाली क्या बात है। लेकिन दोस्तों एक बात बताइए मेरे को, pcd का मतलब सिर्फ pcd नहीं हुआ, pitch circle diameter होता क्या है, इसको डिसाइड कैसे करते हैं, डिफाइन कैसे करते हैं, इसकी कोड लेंथ को कैसे निकालते हैं, इस तरीके बहुत सारे टेक्निकली क्वेश्चंस होते हैं जो कि अगर आप लोग देखते हैं तो हम लोग सोचते हैं यार बस pcd है, इतना ही इतना है। लेकिन अगर आपको कोई कंपोनेंट दे दिया जाए या कोई ड्राइंग दे दी जाए तो आप सामने लोग कैसे एक्सप्लेन करेंगे pcd क्या होता है, कोड लेंथ क्या होती है, इसको डिफाइन कैसे किया जाता है, सर्कल एरिया वगैरह सब कुछ कैसे निकाला जाता है, कैसे डिसाइड किया जाएगा। एक टेक्निकल वर्ड में बोला जाए तो इसको समझाना या एक्सप्लेन करना इतना आसान नहीं है जितना आसान हम लोग सोचते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम लोग डिटेल में जानने वाले हैं कि आप इसे कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं, कैसे समझ सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी है, इसके लिए आपको बस वीडियो में एंड तक बने रहना है। दोस्तों हमारे tool room family में एक नए मेंबर ज्वाइन हुए जिनका नाम है हिमांशु सर। मैंने कोशिश किया, हालांकि उन्होंने भी कोशिश किया कि हाँ बोर्ड पर एक्सप्लेन करें, आपके सामने आपको बताएं समझाएं, लेकिन क्या था ना कि फर्स्ट टाइम था तो कैमरे को फेस करना इतना ईजी नहीं हो पा रहा था। तो फाइनली हमने काफ़ी देर ट्राई किया, पहले नहीं हो पाया, लास्ट में जाकर फिर मैंने उनको बोला कि आप बुक पे समझाइए ताकि आपका पूरा पूरा माइंड वहाँ पर ही सेट रहे। ऐसा क्या उनका माइंड बहुत ज़्यादा डाइवर्ट हो रहा था। तो दोस्तों आप बस वीडियो को एंड तक बने रहिए, आपको बहुत ही अच्छी जानकारी मिल जाएगी।
जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं pcd पे। क्या pcd, P का मतलब हो गया हम ले लेंगे पिच से, सी का मतलब हो गया सर्कल और डी का मतलब हो गया डायामीटर। ठीक है सर। ये अक्सर सर्कुलर पार्ट जो होते हैं, क्लच प्लेट बनते हैं या किसी भी तरह का सर्कुलर पार्ट हो, सरकमफ्रेंस जो होता है उसको डिसाइड करने के लिए pcd की हमें हमेशा ज़रूरत पड़ती रहती है और हमेशा हम pcd को कैलकुलेट करते हैं। लेकिन इसका बेसिक फार्मूला क्या होता है वो किसी को नहीं पता होता है। तो आइए हम आज बेसिक फार्मूले पे बात करेंगे और नंबर ऑफ होल्स को चेंज कर करके देखेंगे कि उसके क्या फार्मूले पे इफेक्ट पड़ रहा है। ठीक है सर। तो हम आज बात करते हैं pcd के मेन फार्मूले पे। तो इसका मेन फार्मूला जो होता है ये शुरू होता है chord length equally to diameter into sine three sixty divided by two N. अब आएंगे हम एक एक पॉइंट को देखेंगे कि सबसे पहले क्वाड लेंथ हमारा क्या होता है। तो जी सर, अगर हम क्वाड लेंथ कहें तो कोई भी एक सर्किल को हम लेते हैं, इसमें दो होल हों, तीन होल हों, चार होल हों या कितने भी नंबर ऑफ होल हों, तो एक होल से दूसरे होल के सेंटर टू सेंटर की दूरी को हम कहते हैं क्वाड लेंथ। ठीक है, तो ये हो गया हमारा क्वाड लेंथ। इसके बाद आते हैं हम डायमीटर पे। तो डायमीटर जो हमारा होता है ये होता है किसी भी चीज़ का एक सरकमफ्रेंस से दूसरे सरकमफ्रेंस की डिस्टेंस को हम कहते हैं डायमीटर। इसे डिफाइन कैसे करते हैं, डी से, स्मॉल या कैपिटल हो गया। उसके बाद हम आ जाते हैं एन, हमने फार्मूले में लिख रखा है एन, तो एन जो है ये हमारा है नंबर्स ऑफ होल। अब हम स्टार्ट करते हैं कि मान लीजिए हमारे पास कोई सर्कुलर पार्ट है जिसपे तीन होल बने हुए हैं, तो उसमें हम देखेंगे कि क्वाड लेंथ कितनी आती है। फिर हम देखेंगे कि चार होल हैं, उसमें हमारा जो है क्वाड लेंथ कितना आता है। उसके बाद हम देखेंगे कि पाँच है, तो उसके अकॉर्डिंग जैसे जैसे हमारा बढ़ेगा होल, नंबर ऑफ होल, उसके रिगार्डिंग हम बात करते जाएंगे। तो सबसे पहले हम चलते हैं तीन होल पे, क्वाड लेंथ इक्वली टू, और डायमीटर हम सब में कॉमन रखेंगे। डायमीटर जो हमने डिसाइड कर रखा है वो हंड्रेड की होगी, बस हम नंबर ऑफ होल को बढ़ा के घटा के फार्मूले में देखेंगे कि इसकी वैल्यू पे क्या इफेक्ट पड़ता है। तो हमें क्वाड लेंथ को ही चेक करना है बार बार कि उसमें क्या इफेक्ट पड़ता है नंबर ऑफ होल्स के हिसाब से, ठीक है। तो इसमें हमने डाल दिया डायमीटर सीधा सीधा हंड्रेड, और यहाँ लिखा sine three sixty divided by two into three, तो ये चीज़ हमारी आ गई हंड्रेड साइन। अब क्या करेंगे हम, three sixty divided by six, तो इसको जब डिवाइड करेंगे हम तो ये हमारा आ जाएगा हंड्रेड साइन सिक्सटी डिग्री। अब हम कैलकुलेट करके देखेंगे कि भाई साइन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू कितनी आती है। तो आप सोच के बताइए कि साइन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू कितनी होती है। कैलकुलेटर उठाइए और देखिए, तो ये होता है पॉइंट एट सिक्स सिक्स। अब इसको हम जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा eight six point six, eighty six, यानी हमारा जो होगा क्वाड लेंथ, क्वाड लेंथ अगर हमारा डायमीटर हंड्रेड होगा किसी का भी और उसमें तीन होल बने हुए हैं तो उसका क्वाड लेंथ जो हमारा आएगा वो एटी सिक्स पॉइंट सिक्स का आएगा। इसके बाद हमने क्या किया कि अब हमने नंबर्स ऑफ होल क्या कर दिए, फोर कर दिए। तो फिर अब हमारा फार्मूला तो सेम का सेम है, ठीक है, chord length equal to diameter sine three sixty divided by two N. अब चेंज हमारा क्या हो रहा है, डायमीटर तो हमारा सेम हंड्रेड का हंड्रेड रह गया, नंबर ऑफ होल इसमें हमने लिए हैं चार, तो sine three sixty divided by two into four, तो ये हमारा आ गया hundred into sine three sixty divided by eight, तो ये हमारा आ जाएगा आपका, ये हो जाएगा हमारा साइन फोर्टी फाइव डिग्री। तो अब हम फोर्टी फाइव की वैल्यू देखेंगे कि फोर्टी फाइव की वैल्यू कितनी होती है, तो hundred into zero point seven zero seven one. अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लाई करना बेहद ही ईजी, आप देख रहे होंगे कि पॉइंट के टू पॉइंट्स तक जाएंगे। तो ये हमारा आ जाएगा सीधा सीधा सेवेंटी पॉइंट सेवन वन। अब देखिए कि ये जो हमारा क्वाड लेंथ है, नंबर ऑफ होल्स जैसे जैसे हमारे बढ़ रहे हैं उसके अकॉर्डिंग क्वाड लेंथ छोटे होते जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि अब हम एक सर्किल को ही लेते हैं तो पहले हमें इसमें तीन ही होल बनाने थे, अब यहाँ हमारा क्या हो गया, वन टू थ्री फोर, तो एक दूसरे के रिस्पेक्ट में ये कम हो गए। अब हम क्या करेंगे, उससे आगे बढ़ेंगे। हम क्या करेंगे, अब चार की जगह छः करेंगे, ठीक। तो अब लेते हैं हम, अब हमें लेना है नंबर्स ऑफ होल जो है, एन जो है वो सिक्स, तो सिक्स लेने हैं। तो फार्मूला तो फिर हमारा वही रहेगा, क्वाड लेंथ और डायमीटर भी हमारा हंड्रेड पे सेट है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। Sine three sixty divided by two into six, तो इसकी वैल्यू आ गई हमारी हंड्रेड इंटू साइन थर्टी। तो अब इसका कैलकुलेशन करेंगे तो साइन थर्टी की वैल्यू कितनी होती है, कैलकुलेटर में आप कैलकुलेट करके देखें तो ये होती है जीरो पॉइंट फाइव। तो अब क्या हुआ हमारा, सीधे इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा आप बताओ, ये आ जाएगा हमारा फिफ्टी। इसका मतलब ये हुआ कि क्वाड लेंथ जो है हमारी, क्वाड लेंथ जो है, सबसे पहले जब तीन होल हमने लिए थे तो उसके रिगार्डिंग आए थे ये छियासी। फिर हमने क्या किए, जब नंबर ऑफ होल चार किए तो सेवेंटी आए, सेवेंटी पॉइंट सेवन वन, और उसके बाद जब हमने इसको छः होल किए तो ये फिफ्टी आए। इसका मतलब क्या कि अब देखिए इसको हमने क्या किया, चार की जगह छः कर दिया। तो आप खुद इस चीज़ को समझ सकते हैं कि ये पॉइंट से इसकी दूरी, इसकी दूरी, इसकी दूरी ये कम होती जा रही है लगातार। तो जैसे जैसे हमारा नंबर ऑफ होल्स बढ़ रहे हैं वैसे वैसे क्वाड लेंथ जो है हमारी कम होती जा रही है। यही है मेन pcd का बेसिक कॉन्सेप्ट। अक्सर ये पूछ लिया जाता है कि अगर किसी भी चीज़ में हमें सरकमफ्रेंस में नंबर ऑफ होल्स बढ़ाने हैं घटाने हैं तो उसका क्वाड लेंथ कितना होना चाहिए और कैसे होना चाहिए। धन्यवाद।
सो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपने वीडियो का एंड तक देखा होगा और आपको डिटेल में पता चल चुका होगा pcd के बारे में। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब करिएगा। हिमांशु सर के लिए प्लीज़ कोई कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।